नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे की केजेट क्रीम का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है केजेट क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और केजेट क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की केजेट क्रीम को लगाते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में केजेट क्रीम को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है केजेड क्रीम एक एंटी फंगल दवा है, जिसका उप्योग फंगल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जखम आधी लक्षन दिखाई द जाता है। फंगल इंफेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। केजेड एक ब्रैंड नेम है। केजेड क्रीम के अंदर सौल्ट कमपोजिशन कीटो को नाजोर होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की केजेड क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में केजेड क्रीम की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में केजेड क्रीम की वज़से त्वचा में जलन, खुजली, त्वचा में लालपन, सूजन और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अब हम डिसकस करेंगे की केजेट क्रीम को कैसे लगाना रेक्मेंडेड होता है। केजेट क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और जिस एरिया पर क्रीम को लगाना है। उस एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। और हाथों वो प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद केजेड क्रीम की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर लगानी चाहिए। केजेड क्रीम को एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगाना चाहिए। और केजेड क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर केजेड क्रीम को दिन में दो बार लगाने की सलाह देते हैं। केजेट क्रीम को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इनफेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। अब हम डिसकस करेंगे कि केजेट क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में केजेट क्रीम को लगाना रेक्मेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर केजेट क्रीम को लगाने की सलाह तभी देते हैं। जब केजेट क्रीम का देना बहुत ही ज़रूरी हो। अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि केजेट क्री प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुक्सान पहुचाती है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को केजेट क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका केजेट क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।